जहां पर डिजिटल वॉलेट या डिजिटल बैंक की बात आती है वहां पर Paytm का जो नंबर है वो सबसे टॉप पर आता है। दोस्तों आपको पता होगा कि कई सारे सरकारी बैंक और प्राइवेट बैंक अपने बैंक का मिनी ब्रांच देते हैं। उसी प्रकार से जो Paytm बैंक है, जो Paytm है, वो भी अपने Paytm का खुद का मिनी ब्रांच या इसका KYC center या इसका जो सीएसपी है वो देता है। मिनी ब्रांच का मतलब यह होता है कि आपको मिनी ब्रांच में वो सारी फैसिलिटी मिलती है जो आपको एक नॉर्मल बैंक के अंदर दी जाती है, जैसे अकाउंट ओपन करना, पैसे डालना, पैसे निकालना, पैसे विड्रा करना, इसके अलावा इंश्योरेंस करना, अटल पेंशन योजना करना, सुरक्षा बीमा योजना करना, केवाईसी करना, आधार लिंक करना, डीबीटी लिंक करना। इसके अलावा भी कई सारी सर्विसेज हैं जो आपको एक नॉर्मल बैंक में मिलती है, वो सारी सर्विसेज आपको एक मिनी ब्रांच में प्रोवाइड करवा दी जाती है। जो Paytm का CSP, BC point, KYC centre ले लेता है वो कस्टमर को Paytm से रिलेटेड सारी सर्विस प्रोवाइड करवा सकता है। इसके अलावा जो आपको यहाँ पर मिनी ब्रांच दी जाती है उस ब्रांच से रिलेटेड जो सर्विस आपको मिलती है वो सर्विस आप कस्टमर को देते हो तो जितनी भी सर्विस आप कस्टमर को प्रोवाइड करवाते हो हर सर्विस पर आपको कमीशन दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि अगर आप Paytm का BC point ले लेते हो या फिर लेने की सोच रहे हो तो आपको Paytm के अंदर कौन कौन सी सर्विस दी जाती है। तो Paytm का BC point लेकर, इसकी सीएसपी लेकर, इसका KYC center लेकर आप कौन कौन सी सर्विस कस्टमर को दे सकते हो, तो उन सारी सर्विसेज को फुल डिटेल में एक्सप्लेन में समझने के लिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की ओर।
सबसे पहले अगर आप Paytm का BC point इसका KYC center ले लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन दिया जाता है जो कि आपको Paytm डिपार्टमेंट की तरफ से दिया जाता है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होता है, जो आपको Paytm की बीसी देता है, Paytm का KYC center देता है, वहीं से आपको यह वाला एप्लीकेशन दिया जाता है। यह वाला एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगा, यह एप्लीकेशन आपको वहीं से दिया जाता है। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन का जो नाम है वो है Paytm Bank agent. तो चलिए हम इसे ऐप को ओपन करते हैं और जानते हैं कि इस वाले एप्लीकेशन में हमें टोटल कौन-कौन सी सर्विसेज दी गई हैं। जैसे आप देख सकते हो इस वाले ऐप का जो डैशबोर्ड है, आईडी और पासवर्ड लॉगिन करने के बाद इस तरीके से इसका जो डैशबोर्ड है वो आपको देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हम इस वाली सर्विस की जो मेन सर्विस है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर जो आपका BC point रहता है उसके अंदर जो आपका अकाउंट रहता है, करंट अकाउंट, उसके अंदर टोटल जो बैलेंस रहता है वो आपको यहाँ पर ऊपर शो हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आप व्यू पासबुक पर क्लिक करके आप अपनी पासबुक को देख सकते हैं। इसके अलावा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर आपकी जो सर्विसेज हैं जो आपको यहाँ पर Paytm की BC point पर मिलती है वो सर्विस यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर सबसे पहले बताया गया है KYC And saving account opening का। इस वाली सर्विस को यूज में लेकर आप किसी भी कस्टमर का केवाईसी कर सकते हैं, चाहे उसके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक हो नहीं हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर सिर्फ मोबाइल नंबर डालकर उसका थंब लगाकर डायरेक्ट आप किसी भी कस्टमर का केवाईसी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो आपको सर्विस दी जाती है सेकंड नंबर वाली सर्विस, वो है फास्टैग वाली सर्विस। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर फास्टैग वाला ऑप्शन आपको बताया गया है, मतलब आप यहाँ पर किसी भी कस्टमर का यहाँ से फास्टैग इश्यू कर सकते हो। यहाँ पर जो फास्टैग आपका इश्यू होता है उसका जो अकाउंट का जो अकाउंट से लिंक रहता है वो Paytm बैंक से ही रहता है। आपका जो Paytm वॉलेट होता है उसी Paytm वॉलेट से यहाँ पर फास्टैग इश्यू किया जाता है और जो फास्टैग का पैसा कटता है वो Paytm वॉलेट से ही कटता है। इसके अलावा यहाँ पर डिपॉजिट कैश का ऑप्शन है, मतलब आप किसी भी कस्टमर के Paytm बैंक में डायरेक्ट कैश डिपॉजिट कर सकते हो। इसके अलावा विड्रा कैश का ऑप्शन है, आप किसी भी कस्टमर के Paytm बैंक से डायरेक्ट यहाँ पर पैसा निकाल सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है ऐड मनी टू वॉलेट, मतलब आप किसी भी कस्टमर के अगर Paytm वॉलेट में पैसा डालना चाहते हो, Paytm वॉलेट में पैसा ऐड करना चाहते हो, तो यहाँ से डायरेक्ट आप ऐड मनी टू वॉलेट पर क्लिक करके किसी भी कस्टमर के वॉलेट में पैसा ऐड कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप किसी भी कस्टमर का Paytm पेमेंट बैंक का बैंक स्टेटमेंट निकालना चाहते हो तो आप यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट पर क्लिक करके आप किसी भी कस्टमर का बैंक स्टेटमेंट निकाल सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर कार्ड इशुएंस का ऑप्शन है, मतलब आप किसी भी कस्टमर को आपको यहाँ पर आपका जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होता है उनकी तरफ से आपको यहाँ पर तुरंत एटीएम कार्ड दिए जाते हैं। आप किसी भी कस्टमर को यहाँ पर तुरंत Paytm का जो एटीएम कार्ड होता है वो तुरंत आप यहाँ से इश्यू करके दे सकते हैं। इसके अलावा कैश बिल पेमेंट है, इस पर क्लिक करके आप किसी भी कस्टमर का लोन पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी कस्टमर का बिजली का बिल पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा कैश कलेक्शन का यहाँ पर ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पर आपको सर्विस मिलती है एईपीएस की। एईपीएस का मतलब होता है आप किसी भी कस्टमर के किसी भी बैंक से आधार कार्ड से पैसा निकाल सकते हैं, चाहे उसका खाता किसी भी बैंक में हो, Paytm बैंक में हो तो आप निकाल ही सकते हो। इसके अलावा किसी भी बैंक में उसका खाता हो, X Y Z, bank of Baroda, S B I, Punjab, I C I C I, किसी भी बैंक में खाता हो, आप अंगूठे से किसी भी कस्टमर का आधार कार्ड से पैसा निकाल सकते हैं। इसके अलावा जो, जो डीबीटी स्कीम होती है वो आप यहाँ से डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको ग्रुप इंश्योरेंस का ऑप्शन मिलता है, आप किसी भी कस्टमर का यहाँ पर एक्सीडेंटल जो इंश्योरेंस होता है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक और सर्विस मिलती है, उस सर्विस का नाम है मनी ट्रांसफर। आप किसी भी कस्टमर के किसी भी बैंक अकाउंट में यहाँ से पैसा डाल सकते हो, चाहे उसका खाता किसी भी बैंक में हो, चाहे बैंक ऑफ बड़ौदा में हो, एसबीआई में हो, किसी भी बैंक एक्स वाई जेड, आप किसी भी कस्टमर के बैंक अकाउंट में आप यहाँ से मनी ट्रांसफर कर सकते हो। और यहाँ पर जितनी भी सारी सर्विसेज आपको बताई गई है, हर सर्विस पर जो आप यूज में लोगे, कस्टमर को सर्विस दोगे, हर सर्विस पर आपको यहाँ पर Paytm की तरफ से कमीशन दिया जाएगा। अगर आपके मन में डाउट है कि आप Paytm का BC point लेना चाहते हैं या आप लेने की सोच रहे हैं और आपको पता नहीं है कि इसके अंदर कौन-कौन सी Services मिलती है, तो मैंने इसके अंदर जो Services मिलती है वो पूरी सर्विसेज को मैंने यहाँ पर रिवील कर दिया है, आपको बता दिया है कि इसके अंदर कौन-कौन सी सर्विस मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपका कोई डाउट है, आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर आपका कोई पर्सनल इश्यू है, आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप डायरेक्ट हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको Paytm का BC point बनना है, आपको बीसी एजेंट बनना है, आपको Paytm का KYC center चाहिए तो उसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। उस वीडियो को देखकर आप आसानी से आपका जो BC point है वो स्टार्ट कर सकते हैं, आप Paytm का KYC center ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका कोई कोई पर्सनल टेक रिलेटेड इश्यू है और आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, आप हमसे बात करना चाहते हैं, आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए डायरेक्ट आप हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा हमने हमारे न्यूज़ चैनल का लिंक इसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप हमें डायरेक्ट हमें न्यूज़ चैनल पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर हमें हमने हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो दे रखा है, व्हाट्सअप नंबर दे रखा है। आपका कोई सीरियस इश्यू है तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम या फिर व्हाट्सअप कर सकते हैं। हम जो भी हमें व्हाट्सअप करता है या फिर इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर मैसेज करता है, हम उनका हंड्रेड परसेंट जो सॉल्यूशन होता है वो करने की कोशिश करते हैं और रिप्लाई करने की कोशिश करते हैं।